हेलो प्यारे बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 26 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है VILLAGES OF DELHI। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, answer the following questions. Name any two VILLAGES OF DELHI. Delhi के कोई भी दो गांव के नाम लिखिए। तो बच्चों आप जिन गांव के नाम जानते हैं अपने माता-पिता से पूछकर लिखेंगे, जैसे कि बिंदापुर, नसीरपुर। नेक्स्ट है ask your parents and write the name of your village. बच्चों आप अपने गांव का नाम अपने माता-पिता से पूछकर लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पर है बिंदापुर। नेक्स्ट है what is the importance of the pond in the village. गांव में तालाबों की क्या इंपॉर्टेंस है? तो बच्चों आंसर है ponds not only give water to people, तालाब केवल लोगों को ही पानी नहीं देते हैं, but also bring water inside the earth, बल्कि पृथ्वी में भी पानी पहुंचाते हैं। Rain water flows into the ponds, बारिश का पानी बहकर तालाबों में इकट्ठा हो जाता है। This water slowly seeps down, यह पानी धीरे धीरे रिसकर गोज इनसाइड द अर्थ, पृथ्वी के अंदर चला जाता है। Then people take out this water from wells and step wells, लोग फिर इस पानी को कुओं तथा बावड़ियों से निकालकर अपने काम में प्रयोग करते हैं। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है, where does water come from in your house. आपके घर में पानी कहाँ से आता है? तो बच्चों आंसर है water comes to my house through the pipe of Delhi Jal Board. मेरे घर में पानी दिल्ली जल बोर्ड के पाइप के द्वारा आता है। तो बच्चों आपके घर में जिस माध्यम से आता है आप उसके बारे में लिखेंगे। नेक्स्ट है if you get a chance to go to village, यदि आपको गांव जाने का मौका मिले, what would you like to do there, तो आप वहां क्या करेंगे? एक्सप्लेन ब्रीफली। तो बच्चों आंसर है if I get a chance to visit the village, यदि मुझे गांव जाने का मौका मिलता है, some day I would like to go there, तो मैं वहाँ जाऊँगा, एंड सी द फील्ड्स, और खेतों को देखूंगा। I would like to know about new things, मैं नई नई चीज़ों के बारे में जानना पसंद करूँगा, जैसे कि अबाउट एग्रीकल्चर, मशीनरी एटसेट्रा, कृषि यंत्रों के बारे में आदि मैं जानना चाहूँगा। अब बच्चों यहाँ क्वेश्चन है fill in the blanks by choosing the correct word. यहाँ पर बच्चों सही वर्ड को चूज करके ब्लैंक्स को फिल करना है। Words are ponds, bawadis, grass cutter. Water in the village comes from, गांव में पानी कहाँ से आता है? पॉन्ड्स एंड बावड़ी, तालाबों और बावड़ियों से। Animals feed is cut with the help of, जानवरों का चारा किसकी सहायता से काटा जाता है? ग्रास कटर की सहायता से। अब बच्चों क्वेश्चन है, looking at the picture given below, नीचे दी गई पिक्चर को देखकर चूज द करेक्ट वर्ड, सही वर्ड को चूज करिए एंड राइट और लिखिए। वर्ड्स आर वेल, कुआं, चूल्हा, पॉन्ड, तालाब, बुलक कार्ट, बैलगाड़ी। फर्स्ट पिक्चर में बच्चों क्या है? ये है बुलक कार्ट, बैलगाड़ी है, यहाँ लिखेंगे बुलक कार्ट। ये क्या है बच्चों जिस पे खाना बन रहा है? चूल्हा। नेक्स्ट पिक्चर में है पॉन्ड, तालाब, ये है बच्चों वेल, कुआं। लाइफ स्किल, मनी मैनेजमेंट, धन व्यवस्था। चिल्ड्रन बच्चों, एज वी नो, जैसा कि हम जानते हैं, drop by drop fill the pot, बूंद बूंद करके घड़ा भरता है। सिमिलरली, बिल्कुल इसी तरीके से, money added little by little becomes more in future, थोड़ा थोड़ा धन इकट्ठा करके भविष्य के लिए ज़्यादा हो जाता है। This money secures our future, यह मनी हमारे भविष्य को संवारती है, सुरक्षित करती है। You also add a little money every day from your pocket money, आप भी अपने जेब खर्च में से कुछ धन थोड़ा थोड़ा करके रोजाना इकट्ठा करेंगे। And then buy useful things for you with the guidance of your parents, और फिर अपने माता पिता की देखरेख में आप उस धन से अपने लिए कुछ लाभदायक वस्तु खरीदेंगे।
संस्कार शाला। Our greatest glory is not in never falling, हमारा जो ग्रेटेस्ट ग्लोरी है, गौरव है, वो कभी न गिरने में नहीं है, but in rising every time we fall, बल्कि हर बार गिरकर उठने में है। फूड में आज आप क्या लेंगे? Eat green leafy vegetables at least twice a week, सप्ताह में कम से कम दो बार हरी सब्जियां लें। टाइम विद फैमिली, अपने परिवार के साथ समय किस तरीके से बिताएंगे? You can start your day by touching the feet of your elder at home, आप अपने दिन की शुरुआत अपने घर पर बड़ों के पैरों को छूकर कर सकते हैं। एक्टिविटी ऑफ द डे, आज बच्चों एक्टिविटी में क्या होगा? Draw the scene of Lohri, आप बच्चों लोहरी जो त्यौहार है उसका एक दृश्य बनाएंगे। And decorate it beautifully in your drawing book, अपनी ड्राइंग की बुक में इसे सजाएंगे सुंदर तरीके से। Daily routine, include the following habits in your daily routine, दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे, शामिल करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को ग्रीट करके उनका अभिवादन करके दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को नियमित रूप से धोएं। Complete your homework on time, और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.